Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम Class ten maths की NCERT की बुक में से chapter number five arithmetic progression, इसमें एग्जाम्पल नंबर twelve करने वाले हैं। एग्जाम्पल नंबर twelve जो है ये एक इम्पॉर्टेंट एग्जाम्पल है अगर हम एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं। Arithmetic Progression ये पूरा चैप्टर ही बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें फोर मार्क्स का जो मैक्सिमम मार्क्स का क्वेश्चन होता है वो एक क्वेश्चन इसमें से जरूर पूछा जाता है। कई बार इसी टाइप का क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, जस्ट टर्म्स चेंज कर ली जाती हैं। तो ये जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फोर मार्क्स का, टू मार्क्स का, वन मार्क्स का, सेवन मार्क्स के क्वेश्चंस भी कई बार इसमें से Arithmetic Progression में से पूछ लिए जाते हैं। चलिए एग्जाम्पल twelve में हम देख लेते हैं हमें क्या गिवन है। If the sum of first fourteen terms, means n की वैल्यू यहाँ पे हमारे पास आ गई fourteen, of an A P is one zero five zero, means हमें टर्म नहीं गिवन है, सम गिवन है, हमें ये ध्यान रखना है। फोर्टीन टर्म्स का सम हमें one zero five zero given है, मीन्स एस फोर्टीन की वैल्यू हमारे पास कितनी है, one zero five zero. Its first term is ten. First term हमारे पास ए की वैल्यू क्या गिवन है, ten. Then find the twentieth term. हमें ट्वेंटियथ टर्म फाइंड आउट करनी है। हमें फोर्टीन टर्म्स तक का सम गिवन है, मीन्स अगर A one, A two up to so on A fourteen, इन सारी वैल्यूज का सम जो हमें गिवन है, बट हमें ए ट्वेंटी फाइंड आउट करनी है। I hope ये जो क्वेश्चन है आपको अच्छी तरह से समझ आ गया है। अब हम इसका सोल्यूशन देखते हैं। कोई भी क्वेश्चन है उसको सॉल्व करने से पहले उसके सारे स्टेटमेंट को, ये जो स्टेटमेंट आपको गिवन होते हैं उसे अच्छी तरह से देखना समझना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ पर टर्म गिवन है, सम गिवन है, क्या चीज़ गिवन है वो चीज़ देखनी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। चलिए I hope आपको ये क्वेश्चन जो है वो अच्छी तरह से समझ आ गया। उसका सोल्यूशन हम देख लेते हैं क्या करना है। देखिए सबसे पहले हमने क्या करना होता है, जो चीज़ हमें गिवन होती है सबसे पहले हमने वो लिख लेनी होती है। मीन्स यहाँ पे जैसे एस फोर्टीन हमें गिवन है, ए की वैल्यू गिवन है, एन गिवन है, वो सारा कुछ पहले हमने लिख लेना है। देखिए ए की वैल्यू हमें क्या गिवन है, टेन, because ten ए जो होता है उसको हम नॉर्मली फर्स्ट टर्म से बोल देते हैं, तो फर्स्ट टर्म हमें टेन गिवन है, that means ए की वैल्यू हमारे पास टेन है। Then S fourteen, हमें फोर्टीन टर्म्स का सम गिवन है, तो एस फोर्टीन हमारे पास कितना है, वन ज़ीरो फाइव ज़ीरो। चलिए sum of n terms in A P, देखिए जल्दी जल्दी से याद कर लीजिए एपी का जो सम होता है उसमें एन टर्म्स का फॉर्मूला क्या होता है। देखिए S n is equal to n by two two a plus n minus one d. देखिए ये जो फॉर्मूला है ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, आपको इसको लर्न कर लेना है अच्छी तरह। इसमें ये आपको अगर भूल गया that means आपको पूरी Arithmetic Progression ही भूल गई। ये दो फॉर्मूलाज हैं, एक ए एन निकालने का और एक एस एन निकालने का। ये दो फॉर्मूलाज Arithmetic Progression में बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको ये दो फॉर्मूलाज नहीं आते हैं that means आपको पूरी Arithmetic Progression ही नहीं आती है। अगर ये दो फॉर्मूलाज आपको याद हैं that means कि आप Arithmetic Progression का कोई भी क्वेश्चन अगर आता है तो आप उसको सॉल्व कर सकते हैं।
इसीलिए ये दो फॉर्मूलाज के ऊपर ये पूरा चैप्टर बेस्ड है। चलिए इसमें से एक ये फॉर्मूला है हमारे पास S n is equal to n by two two a plus n minus one d. चलिए हम वैल्यू पुट कर लेते हैं। S n means S fourteen देख लेते हैं क्या आएगा। S fourteen is equal to n की वैल्यू फोर्टीन देख लेते हैं, टू ए की वैल्यू क्या गिवन है हमें ten plus n minus one, n की value means fourteen minus one d, d is common difference that is d, d हमें गिवन नहीं है। चलिए एस फोर्टीन हमें गिवन है वन जीरो फाइव जीरो, यहाँ पे लिख लेते हैं is equal to यहाँ पे सेवन आ जाएगा, seven twenty plus thirteen d. Next हमारे पास आ जाएगा one zero five zero divide by seven is equal to twenty plus thirteen d, that will be one fifty minus twenty is equal to thirteen d. One fifty minus twenty what will be this, one thirty is equal to thirteen d. Means d की वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई, टेन। यहाँ से d की वैल्यू हमारे पास टेन आ गई। चलिए इसको हमने d की वैल्यू जो टेन आई है इसको हमने then इसमें वैल्यू में पुट करेंगे। Arithmetic Progression में जो nth term find out करने का फॉर्मूला होता है उसमें हम d की वैल्यू और a की वैल्यू पुट करेंगे तो हमें ट्वेंटियथ वैल्यू जो है पता चल जाएगी। हमें twentieth term find out करनी है। चलिए ए ट्वेंटी देखते हैं क्या होगा। पहले हम देखते हैं कि ए एन क्या होता है। A n is equal to a plus n minus one d, ये हमारे पास nth term find out करने का फॉर्मूला होता है। फ्रेंड्स ये जो है एक ही ये फॉर्मूला, then एक ही ये फॉर्मूला, ये दोनों जो है Arithmetic Progression का बेस है। ये दोनों लर्न करने आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको ये दो फॉर्मूलाज आते हैं that means आपने Arithmetic Progression अच्छी तरह से की हुई है। Then देखिए A n is equal to a plus n minus one d, हमें फाइंड आउट क्या करना है, ए ट्वेंटी, ए ट्वेंटी की वैल्यू चाहिए हमें। चलिए हम देख लेते हैं क्या होगा। A twenty is equal to a की वैल्यू हमारे हमें क्या गिवन है, ए की वैल्यू हमें टेन गिवन है, प्लस एन की वैल्यू हमारे पास ट्वेंटी आ गई, माइनस वन, डी की वैल्यू हमने क्या फाइंड आउट की है टेन, डी की वैल्यू हमने अभी टेन टेन निकाल ली है। चलिए ten plus twenty minus one that will be nineteen into ten is equal to ten plus one ninety that is two hundred. Means A twenty की वैल्यू हमारे पास क्या आ गई टू हंड्रेड। जो हमें रिक्वायर्ड टर्म गिवन थी ट्वेंटियथ टर्म, उसकी वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई, twentieth term is two hundred. ये हमें फाइंड आउट करनी थी ट्वेंटियथ टर्म, जिसकी वैल्यू हमारे पास आ गई two hundred. I hope friends आपको मेरा समझाया हुआ ये क्वेश्चन अच्छी तरह से समझ आया है। अगर ऐसा है तो प्लीज़ आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर कीजिए, और अगर आप और बहुत सारी ऐसी वीडियोस देखना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और न्यू वीडियोस को देखने के लिए बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा। Thank you and have a nice day friends.